नमस्कार साथियों, आप लोग देख रहे हैं VIP news today, मैं A.K.Siddharth। और आज फिर हम लोग जो है माननीय अंबिका बिंद जी से चर्चा करेंगे। आप लोग इनको पहले देख ही चुके हैं, मूल निवासी ट्रस्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से पूरे भारत में ये जो है चर्चित हैं, चर्चा का विषय बना हुआ है और बहुत सारी जानकारी इन्होंने अपने समाज को कैसे आगे बढ़ा जाए उसके बारे में बताया है। माननीय अंबिका बिंद जी, आज हमारा आपसे सवाल है कि राजनीतिक स्तर जो है भारत में अगर देखा जाए, खासकर हम पूरे भारत की बात नहीं करेंगे, सिर्फ Uttar Pradesh की ही बात करेंगे, तो Uttar Pradesh में आप पिछड़े समाज से आते हैं, पिछड़े समाज में कुछ ही जाति ऐसी हैं जैसे जाट समाज की आरएलडी है, चौधरी चरण सिंह जी, और समाजवादी पार्टी यादव समाज, लेकिन इसके अलावा बहुत सारी ऐसी जातियां हैं जिनका अन्य पार्टियों के माध्यम से सिर्फ शोषण हुआ है, लेकिन उनका राजनीतिक भविष्य उभर नहीं पाया है। और हम सभी जातियों के बारे में नहीं, आप हमें बताएं कि निषाद समाज केवट बिंद मल्लाह जो है ये अपना राजनीतिक भविष्य कैसे इनका बन पाए, कैसे आप इनकी राजनीति को देखते हैं Uttar Pradesh के अंदर?
सबसे पहले इस संबंध में हम बताना चाहेंगे कि मैं वैसे राजनीतिक व्यक्ति नहीं रहा।
जी।
मैं लगभग 2006 से लेकर 2017 तक जो सामाजिक संगठन डीके खापर्डे, आदरणीय दीना भाना, मान्यवर कांशीराम साहब ने बनाया था, उस संगठन का मैं पूर्ण प्रचारक रहा, राष्ट्रीय प्रचारक रहा और उत्तराखंड का मैं सन 2014 में प्रभारी भी रहा राज्य का।
जी।
और मैंने सामाजिक संगठनों में काम करते हुए मैंने देखा कि भारत देश के उत्तर भारत में मुख्यतः अगर हम Uttar Pradesh की बात करते हैं तो Uttar Pradesh के अंदर जो राजनीतिक चेतना है वह राजनीतिक चेतना उत्तर भारत के अन्य स्टेटों से कहीं ज़्यादा Uttar Pradesh में है।
जी।
और लंबे अरसे से मैं देख रहा हूं कि जो राजनीतिक पार्टियां हैं, जो सत्ताधारी केंद्र में जो सत्ताधारी पार्टी है, वैसे सत्ता राज्य की सत्ता सत्ता नहीं होती, केंद्र की सत्ता सत्ता होती है।
जी। जी।
आप लोगों ने सुना भी होगा कि तथाकथित रामायण में जब रावण को राम तीर से मारता है, उसके सर कट जाते हैं, हाथ कट जाते हैं, अंग अंग कट जाते हैं, लेकिन वो पुनः जीवित हो जाता है। तो विभीषण आता है जो रावण का ही भाई था तथाकथित, और राम से कहता है कि रावण को आप इस तरह से नहीं मार सकते हैं, आपको अगर मारना है तो उसको उसके नाभि में मारना होगा और नाभि में अमृत का वास है। तो राम ने एक तीर उस नाभि में मारा। नाभि क्या चीज होती है? आदमी के शरीर का सेंटर पॉइंट होती है नाभि, सेंटर केंद्र होता है, यानी केंद्र पे अटैक करने पे ही वो मरेगा रावण, ऐसा विभीषण ने राम को बताया। तो अगर बहुजन समाज के लोग, चाहे S C S T O B C में चाहे जो जातियां हों, अगर Uttar Pradesh की हम बात करते हैं, चाहे वो निषाद पार्टी हो, चाहे वो VIP party हो, चाहे वो सुहेल भारतीय सुहेल देव पार्टी हो, चाहे वह समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो बहुजन समाजवादी पार्टी हो, ये जो सारी पार्टियां हैं, इन सारी पार्टी के जो नेतृत्व करता है, इन नेतृत्वकर्ताओं को अगर केवल Uttar Pradesh की सत्ता ही सत्ता दिखती है तो कभी भी व्यवस्था पे काबिज नहीं हो सकते, ना ही इनका समाज कभी राजनीतिक चेतना में अपनी भागीदारी निभा सकता है। क्यों? क्योंकि राज्य की सत्ता सत्ता नहीं होती है, केंद्र की सत्ता सत्ता होती है। इसलिए इन लोगों को चाहिए कि केंद्र की सत्ता की लड़ाई लड़ें, स्टेट की सत्ता इनको बोनस में मिलेगी। इस बात को शासक वर्ग जानता है, इसलिए उनको लगा कि जो समाज में सोशल संगठन के माध्यम से जागृति हो रही है, उस सोशल संगठन के माध्यम से आने वाले 2014 में देश का पिछड़ा वर्ग बैकवर्ड प्रधानमंत्री की डिमांड करेगा। ऐसा उन्होंने ग्रास्पिंग पावर उनकी है और उन्हों उनके पास तमाम थर्मामीटर हैं समाज के मोटिवेशन को नापने के लिए। तो उन लोगों ने इस बात को सन 2000 में ही आंक लिया था और 1 जनवरी सन 2002, 1 जनवरी सन 2002 को तथाकथित नरेंद्र भाई मोदी जो बैकवर्ड अपने आप को कहते हैं, वो अगर 1 जनवरी 2002 के पहले देखा जाए, नरेंद्र मोदी की जो जाति है वो गुजरात में वह वैश्य में आती है, मोड़ बनिया है, फॉरवर्ड में आते हैं। लेकिन 1 जनवरी 2002 के पहले वो फॉरवर्ड रहते हैं, 1 जनवरी 2002 को उनको बैकवर्ड की सूची में शामिल किया जाता है उनकी जाति को। क्यों किया जाता है? क्योंकि आरएसएस और बीजेपी के लोगों को इस बात का आकलन था कि 14 तक एक दशक बाद इस देश के अंदर पिछड़ा प्रधानमंत्री होना चाहिए, ऐसी आवाज देश से उठेगी। इसलिए नरेंद्र भाई मोदी को उन्होंने सेलेक्ट किया कि नरेंद्र मोदी भाई मोदी जैसा कोई भी हमको हमारा विभीषण नहीं मिलेगा उनके बैकवर्ड समाज का कि जो हमारे अनुकूल काम करे। तो इसलिए उन्होंने नरेंद्र भाई मोदी को 1 जनवरी सन 2002 को बैकवर्ड की सूची शामिल, उनकी जाति को बैकवर्ड की सूची में शामिल किया। यानी 12 साल पहले नरेंद्र मोदी को, जिन्होंने गोधरा कांड, गुजरात कांड में जो हुआ उसका हमें कुछ कहने की जरूरत नहीं है, हर जगह उसके दस्तावेज पड़े हैं, आप देख लीजिए किसके नेतृत्व में हुआ और उसको करवाने वाला कौन था। तो ऐसे लोगों को प्रपोज किया और 12 साल पहले उनको बैकवर्ड बनाया। 14 का चुनाव आया, 14 के चुनाव में नरेंद्र भाई मोदी को बैकवर्ड चेहरा के नाम पे लाया गया और बैकवर्ड के लोगों ने उनका सपोर्ट किया। इतना ही नहीं, जो Uttar Pradesh में छोटी छोटी पार्टी बना रहे थे, बैकवर्ड नेता उभरे थे, जैसे अनुप्रिया पटेल थी, पटेल समाज की थी। उसके बाद आप ओम प्रकाश राजभर जी को देख लीजिए, राजभर समाज से थे। उसके बाद आप देख लीजिए निषाद समाज से डॉक्टर संजय निषाद थे। ऐसे तमाम जो बैकवर्ड पार्टियां थीं, हर पार्टी के बैकवर्ड लोगों को बीजेपी ने अपने समर्थन में लिया और इन लोगों ने बीजेपी को 2014 में सत्ता में लाया और सत्ता में लाया। जब इनको अपना अधिकार छीनता हुआ नजर आया, तब वही सत्ता में ले जाने वाले लोग आज कह रहे हैं कि बीजेपी हमारे सत्यानाश कर रही है। इसका जो मौलिक कारण है, इसका मौलिक कारण है कि जब तक प्रदेश के अंदर जो जातियां जागृत नहीं हैं, उनको जागृत किए बगैर आप प्रदेश की राजनीति या देश की राजनीति करना चाहते हैं तो आप एक जाति विशेष की पार्टी बन के रह जाएंगे और किसी के सहयोगी आप बन सकते हैं, सत्ता में नहीं पहुंच सकते हैं। यही कारण रहा कि बैकवर्ड समाज की जो भी पार्टियां हैं, वह खास करके देखा जाए तो उनके राजनेताओं को पता नहीं कौन महासचिव सलाह देते हैं कि वो समाज की बात करते हैं, वो देश की बात करते हैं, तमाम योजनाओं की बात करते हैं, लेकिन वहीं समाज का जो बहुत बड़ा तबका है, महिला वर्ग है, विद्यार्थी वर्ग है, नौजवान बेरोजगार है, ये जो तीन वर्ग है, इनको भागीदारी नहीं देना चाहते। अगर देखा जाए देश के अंदर चाहे पॉलिटिकल जागृति रही हो, चाहे सामाजिक जागृति रही हो, चाहे इकोनॉमिकल जागृति रही हो, चाहे जो जागृति रही हो, हर जागृति में विद्यार्थियों का बहुत बड़ा योगदान रहा है। यही कारण है कि जब अठारह सौ सत्तावन का आंदोलन चला, तथाकथित भारत के आज़ादी का प्रथम संग्राम जिसको कहा जाता है, उस दौरान से लेकर सैंतालीस तक का आप देखिए आंदोलन, अंग्रेजों के विरोध में जो आंदोलन चलाया गया, उस आंदोलन में तमाम विद्यार्थियों ने अपनी पढ़ाई को ताक पे रख करके मोमेंट में शामिल हो गए। जब मोमेंट में शामिल हो गए तो उन लोगों को शिक्षा से वंचित होना पड़ा। जब ये आंदोलन में आए तो जो आंदोलन चलाते हैं वही देश चलाते हैं। लोगों ने कांग्रेस में जाकर के आंदोलन किया, अंग्रेजों को भगाया कांग्रेस के नेतृत्व में, फिर वहां पे पहुंचे तो शिक्षा विहीन हो गए थे। जो शिक्षा विहीन हो गए थे, लेकिन आंदोलन चलाने की वजह से उन लोगों को अवसर मिला। यही कारण है कि देश में अगर कोई अंगूठा टेक यानी थम्सअप है, यानी अशिक्षित है, तो भी वो देश का प्रदेश का मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री बन सकता है। क्यों? क्योंकि देश की आज़ादी में विद्यार्थियों ने पढ़ाई को छोड़ करके भागीदारी लिया था, इसलिए उनको शासन नहीं तो प्रशासन, प्रशासन नहीं तो शासन में मौका मिलना चाहिए। यही शायद मुझको लगता है कि यही कारण है, इसलिए आज तक वह कानून, वह प्रावधान चलता आ रहा है। अब सवाल खड़ा है कि अगर हमें देश प्रदेश की राजनीति बदलनी है तो हमें महिला वर्ग, नंबर दो विद्यार्थी वर्ग, नंबर तीन नौजवान बेरोजगार वर्ग, इन तीन वर्गों को संगठित किए बगैर और इन तीन वर्गों को सत्ता में परसेंटेज भागीदारी निश्चित किए बगैर अगर हम कोई राजनीति प्रदेश की करना चाहते हैं तो इसमें समाज का दोहन होगा, समाज का उत्थान नहीं होगा। इसलिए मैं चाहता हूं कि जो भी सामाजिक संगठन हैं उन सामाजिक संगठनों को अपना काम करते रहना चाहिए। इसके अलावा जो भी राजनीतिक संगठन जो अपने आप को समाज के प्रति निष्ठावान समर्पण की बात करते हैं, उनको प्रायोरिटी के तौर पे विद्यार्थी, नौजवान, बेरोजगार और महिलाओं का नॉन पॉलिटिकल संगठन चलाना चाहिए। अगर हम विद्यार्थियों का संगठन चलाते हैं तो कम से कम पाँच परसेंट लोकसभा सीट और पाँच परसेंट कम से कम विधानसभा सीट विद्यार्थियों के लिए रिजर्व करनी चाहिए। कम से कम अगर हम देश में 50 परसेंट बराबरी की हिस्सेदारी की बात महिलाओं की करते हैं, 50 परसेंट नहीं तो कम से कम 25 परसेंट हमें महिलाओं को भी भागीदारी देनी चाहिए, चाहे वो विधानसभा की सीट हो चाहे लोकसभा की सीट हो। अगर 25 परसेंट नहीं लगता है तो मैं देने में ज्यादा लगता है तो उन सभी राजनीतिक दल के हाईकमानों को बताना चाहता हूं कि आप लोग भारत माता कहते होंगे, भारत माता सुनते होंगे, ना तो आप भारत बाप कहते होंगे, ना तो आप भारत बाप सुनते होंगे। इसका भी इतिहास है। इतिहास है कि हमारा देश जो भारत है वो मातृसत्ताक देश हुआ करता था, महिला प्रधान, मातृ प्रधान देश हुआ करता था। महिलाएं यहाँ की शासक हुआ करती थी, महिलाएं राजकाज देखती थी, महिलाएं शासन प्रशासन चलाती थी। बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं। आप रानी दुर्गावती देखो, आप रानी कर्मावती को देखो, आप अहिल्याबाई होलकर के देखो, आप सावित्रीबाई फूले को देखो, आप वीरांगना फूलन देवी को देखो। यानी जो काम पुरुषों ने नहीं किया वह काम महिलाओं ने किया है। ऐसा बहुजन समाज के तमाम नेत्री, अभिनेत्री और नायिकाओं और महानायिकों का उदाहरण है।
तो अगर ऐसा हमारा इतिहास बताता है और हम आज अलग बात है कि पुरुष प्रधान व्यवस्था में जी रहे हैं, इसलिए पुरुष प्रधान की बात करते हैं, तो ऐसा हम अगर सोचते हैं कि इन महिला वर्ग को, विद्यार्थी वर्ग को, बेरोजगार नौजवान की बात किए बगैर सत्ता में आना चाहते हैं तो वह समाज को धोखा देने के अलावा और कुछ नहीं है। इसलिए अगर इस देश की सच्ची राजनीति, प्रदेश की सच्ची राजनीति, वास्तव में समाज की अगर राजनीति करनी है तो सबसे पहले समाज का जो सबसे बड़ा तबका है, महिला वर्ग है, विद्यार्थी है और नौजवान बेरोजगार है, इन लोगों के लिए विशेष प्रावधान किए बगैर, अपने चुनावी मैनिफेस्टो में इनकी भागीदारी तय किए बगैर अगर कोई भी पार्टी आती है तो इस वर्ग से वह छलावा करेगी। जब विद्यार्थी, महिला, बेरोजगार नौजवान से छलावा होगा तो निश्चित तौर पे समाज से छलावा होगा। इसलिए इन तीनों वर्गों की राजनीति में भागीदारी दिए बगैर प्रदेश की सच्ची राजनीति नहीं हो सकती है और ना ही कोई सच्चा नेतृत्वकर्ता मिल सकता है।
जैसा कि अभी आपने देखा होगा, हाल ही में एक उभरती हुई पार्टी है पिछड़े समाज की, VIP party, जिसके माननीय संस्थापक हैं, अभी तो पूर्व मंत्री भी हो गए हैं, माननीय मुकेश साहनी जी। वो कहते हैं कि अधिकार मांगने से नहीं मिलता, अधिकार को छीनना पड़ता है और अधिकार हम लोगों को कोई भी स्टेट की सरकार नहीं दे, ऐसा होता तो उनको Bihar की सरकार कभी का दे चुकी होती। वो लगभग 2010 से आंदोलन पे आंदोलन कर रहे हैं। उन्होंने Jharkhand में पार्टी को लॉन्च किया है, Bihar में चुनाव लड़ रहे हैं, Uttar Pradesh में भी चुनाव लड़ा है, आगे भी उनका और प्लान हो सकता है कि अदर स्टेट में भी चुनाव लड़ा जाए। तो वो केंद्र की जो राजनीति है वहां तक पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं। तो इसमें उन लोग उनको क्या रणनीति अपनानी चाहिए और समाज को किस तरह से उनका साथ देना चाहिए, इस पे आप क्या चाहेंगे कि निषाद समाज खुल के उनका साथ दे?
हमने पहले आपको बताया कि केंद्र की सत्ता को सत्ता कहते हैं, स्टेट की सत्ता को सत्ता नहीं कहते हैं। रही बात VIP party के संस्थापक माननीय मुकेश सहनी जी, पूर्व मंत्री Bihar सरकार, उनके संबंध में हम देखते हैं तो हमने पाया कि Bihar सरकार में वह एनडीए गठबंधन में मत्स्य और पशुपालन विभाग के मंत्री थे।
जी।
वह एनडीए गठबंधन में थे और बहुत सारे देश भर से तमाम लोगों का यह आरोप रहा कि Bihar में माननीय मंत्री मुकेश सहनी जी मंत्री पद पर रह के भाजपा को मजबूत करके मलाई काट रहे हैं और Uttar Pradesh में आकर के वो भाजपा के विरोध में वो मोमेंट चला रहे हैं, राजनीतिक कदम बढ़ा रहे हैं, वहाँ तो मलाई खा रहे हैं, यहाँ लड़ाई की बात कर रहे हैं। तो हमने उनके चरित्र को पढ़ने के लिए मैं Bihar भी गया, वहाँ लगभग दो महीने रहा, तो मैंने उनके चरित्र को भी पढ़ने का काम किया। तो हमने देखा कि निषाद समाज में Uttar Pradesh की अगर बात करें तो पूरे भारत में किसी भी जाति की किसी भी जाति की उतनी पार्टियां नहीं है जितनी निषाद समाज की केवल Uttar Pradesh में लगभग 25 पार्टियां हैं।
जी।
अब सवाल खड़ा होता है कि जिस समाज में 25-25 एक ही प्रदेश में राजनीतिक पार्टियां हों और उस समाज का कोई भी पार्टी, पच्चीसों में कोई भी पार्टी अपने सिंबल पर, अपने दम पर, बगैर किसी के गठबंधन के अपना एक विधायक भी नहीं बना सकती, तो 25 पार्टी बनाने का कोई मतलब ही नहीं है।
जी। कोई मतलब नहीं है।
तो इस दिशा में मैंने किसी को काम करते हुए नहीं देखा। जब Uttar Pradesh का चुनाव आया तो Uttar Pradesh के चुनाव में हमने देखा कि निषाद समाज की दो बड़ी पार्टियां चुनाव लड़ने के लिए उतरी।
जी।
एक VIP party उतरी जिसके मुखिया माननीय Mukesh Sahani जी हैं, और दूसरी पार्टी निषाद पार्टी उतरी जिसकी, जिसके मुखिया डॉक्टर संजय निषाद हैं। चुनाव से पहले मछुआ आरक्षण की बात चली और इन दोनों पार्टियों ने वोट को चलाया।
हम्म।
डॉक्टर संजय निषाद ने कहा कि आरक्षण नहीं तो वोट नहीं, आरक्षण नहीं तो वोट नहीं।
तो वोट नहीं।
और मुकेश सहनी ने नारा दिया कि आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं। ये चुनाव के पहले का दोनों का नारा है।
जी।
उसके बाद चुनाव से लगभग 20-25 दिन या एक महीना पहले ही एक रैली होती है लखनऊ के रमाबाई पार्क में, जो भाजपा के साथ निषाद पार्टी का गठबंधन में होता है।
जी। जी।
उस निषाद पार्टी के गठबंधन रैली में प्रदेश के लगभग सभी जिले से, सभी ब्लॉक से निषाद समाज पहुंचा और लोगों ने एक अपनी आशा भरी उम्मीद से बैठे रहे धूप में, चिलचिलाती धूप में बैठे रहे, इस आशा से कि अभी भाई नरेंद्र मोदी या अमित शाह जी मछुआ आरक्षण की घोषणा करेंगे।
जी। जी।
लेकिन उनके स्पीच खत्म हो गए, भाषण खत्म हो गए, मछुआ आरक्षण की घोषणा नहीं हुई। उनके साथ छलावा हुआ। अनपढ़ महिलाएं रो रही थी कि हमारे समाज के को आरक्षण देने के नाम पे यहाँ बुलाया गया, आरक्षण हमको नहीं मिला, हमारे साथ धोखा हुआ।
उसके बाद धोखा हुआ, वास्तव में धोखा हुआ। आज उसी भाजपा को समर्थन देने वाले डॉक्टर संजय निषाद जी सत्ता में भाजपा के साथ हैं। भाजपा की सत्ता केंद्र में भी है, भाजपा की सत्ता Uttar Pradesh के राज्य में भी है और उसी भाजपा की सत्ता के Uttar Pradesh के राज्य में माननीय कैबिनेट मंत्री भी हैं संजय निषाद जी। और आज संजय निषाद जी कहते हैं कि हमें आरक्षण मिलना चाहिए, निषादों का हक अधिकार है, सरकार जो है हमें दे नहीं रही है। तो लानत है ऐसे निषाद के नेता डॉक्टर संजय निषाद के ऊपर कि आपकी सत्ताधारी पार्टी जिसमें आप गठबंधन में हो, राज्य में भी आपकी सत्ता है, केंद्र में भी आपकी सत्ता है, अगर इसके अलावा आपका लड़का भाजपा से सांसद भी है, आप एमएलसी भी भाजपा से हो और आपका बेटा भाजपा से विधायक भी है और तमाम विधायक आपकी पार्टी से चुन के आए हैं, अलग बात है कि गठबंधन में आए हैं। अगर आप समाज के हित की बात करते हैं, अगर आप समाज के लिए अपने आप को प्रमाणित करते हैं, जब सत्ता केंद्र में है, सत्ता राज्य में है, तो आपको अगर समाज से ईमानदारी है तो आपको तुरंत इस्तीफा दे देना चाहिए, तुरंत सत्ता को लात मार देना चाहिए कि आप हमको धोखा क्यों दे रहे हो। जब राज्य में भाजपा की सत्ता है, केंद्र में भाजपा की सत्ता है, क्या लंदन में सत्ता बनाओगे तब जाकर के मछुआ आरक्षण, निषाद आरक्षण दोगे? ये तो जो सवाल डॉक्टर साहब को मोदी से कहना चाहिए, अमित शाह से कहना चाहिए, वह सवाल वो जनता से कह रहे हैं। ऐसा बरगलाने का काम कर रहे हैं। क्योंकि यह सिद्धांत है, जब जनता को भटकाना हो, अपनी खामियों को छुपाना हो, तो किसी न किसी मुद्दे में उलझा दो, यह उनकी पॉलिसी रही है। दूसरे नेता माननीय मुकेश सहनी जी की बात करते हैं। जब मुकेश सहनी जी Uttar Pradesh में चुनाव लड़ने आते हैं तो उनको भाजपा हाई कमान का मैसेज आता है कि आप Uttar Pradesh का चुनाव मत लड़िए, आपको हम Bihar सरकार में मंत्री तो बनाए ही बनाए हैं, आने वाले 2024 में 2024 में हम कैबिनेट मंत्री बनाएंगे, इसके अलावा हम आपको सात-सात एमएलसी दे देंगे, लगभग हम 10-12 चेयरमैन दे देंगे, 8-10 विधायक का टिकट भी दे देंगे, आपको क्या जरूरत है Uttar Pradesh में चुनाव लड़ने की। तो उन्होंने कहा कि मैं जमीन से उठा और 30 रुपया पर डे की मजदूरी किया, 900 रुपये महीने की मजदूरी मुंबई से कर कर मैं आज अपने आप को यहाँ तक पहुंचा पाया हूं। और पहली बार भारत के इतिहास में आज़ादी के बाद पहली बार निषाद समाज को संगठित करने का काम माननीय मुकेश सहनी जी उत्तर भारत में शुरू किए।
और उन्होंने समाज से कहा कि मेरा स्लोगन था, नारा था, आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं, आज भाजपा आरक्षण दे दे तो आज मैं अपनी पार्टी को समाप्त कर दूंगा, क्योंकि मैं समाज के लिए राजनीति कर रहा हूं, मैं अपनी कुर्सी के लिए राजनीति नहीं कर रहा हूं। उन्होंने भाजपा की चुनौती को स्वीकार करते हुए यहां तक धमकियां भी उनको मिली थी, अगर Uttar Pradesh में आप चुनाव लड़ोगे तो आपसे कुर्सी छीन ली जाएगी। और उन्होंने कहा कि मुझे मेरा समाज प्यारा है, मेरी कुर्सी छिन जाती है तो छिन जाए, तुम मेरे मंत्रालय को छीन सकते हो, मेरी कुर्सी छीन सकते हो, जिस कुर्सी को छीनना चाहते हो उससे कीमती और उससे बढ़िया, उससे अच्छी कुर्सियां मेरे घरों में पड़ी है। अगर मुझे कुर्सी की लालच होती तो उससे बेहतरीन कुर्सी पे मैं अपने घरों में बैठ लेता, मेरे पास किसी चीज की कमी नहीं है। तो उन्होंने कहा, एक नारा दिया था कि चुनाव के पहले था नारा कि आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं, लेकिन जैसे ही चुनाव के बाद जब आरक्षण नहीं लागू हुआ तो चुनाव के दौरान उन्होंने नारा दिया, आरक्षण नहीं तो गठबंधन नहीं, गठबंधन नहीं तो भाजपा को वोट नहीं। और अपनी कही हुई बातों पे हंड्रेड प्रतिशत वो उतरे और उतर करके वह इंडिपेंडेंट अकेले बिना किसी के गठबंधन का चुनाव लड़े और चुनाव लड़ करके लगभग Uttar Pradesh की 20 सीटें ऐसी रही जहां पर राष्ट्रीय पार्टी रही कांग्रेस के, लगभग कांग्रेस से ज्यादा वोट पाया उन्होंने, अपनी एक अलग पहचान बनाई। लगभग 20 सीटें ऐसी रही जहां पे कांग्रेस के कैंडिडेट से ज्यादा वोट वीआईपी के कैंडिडेट को मिला। उसके बाद उन्होंने बोचहा Bihar का उपचुनाव लड़ा, वहां पर उन्होंने खुलेआम बीजेपी से बगावत कर दिया। बोचहा चुनाव के उपचुनाव, जैसे ही Uttar Pradesh का चुनाव लड़ते हैं उनसे मंत्रालय छीन लिया जाता है, जबकि आर्टिकल 91 के तहत अगर कोई मुख्यमंत्री किसी भी अपने कैबिनेट कैबिनेट से मंत्री मंत्री को हटाना चाहता है तो सबसे पहले वह नैतिकता के आधार पर उससे इस्तीफा मांगे। अगर कोई मंत्री इस्तीफा नहीं देता है तो उस मुख्यमंत्री को पहले स्वयं इस्तीफा देना पड़ेगा, इस्तीफा दे करके कैबिनेट भंग करना पड़ेगा, तब जा करके उसको इस तरह से हटाया जा सकता है। अगर वो केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार के किसी मंत्री को हटाना है तो प्रधानमंत्री को इस्तीफा मांगना पड़ता है मंत्रालय से, मंत्री से। अगर वो इस्तीफा नहीं देता है तो प्रधानमंत्री को अपना इस्तीफा दे करके कैबिनेट भंग करना पड़ता है। तो इस तरह से ऐसा नीतीश सरकार ने नहीं किया, एनडीए गवर्नमेंट ने नहीं किया, और आर्टिकल 91 के विरोध में जाकर के माननीय मुकेश साहनी के को जबरदस्ती उनके पद से अपदस्थ किया गया, बर्खास्त किया गया। बर्खास्त किया गया तो उन्होंने इस चुनौती को स्वीकार किया और बोचहा में अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ा और उन्होंने समाज के साथ बीजेपी ने जो धोखा किया, उनके साथ जो धोखा किया, समाज को बताया, समाज उनकी बातों को सुना, समाज ने अपने नेता को पहचाना और पहचानने के बाद उसका परिणाम क्या रहा कि जो बीजेपी आज केंद्र में है, जो बीजेपी स्टेट में है, जो बीजेपी की सरकार गठबंधन में Bihar में है, वहां पे उसने लगभग 40-45 एमपी, एमएलए, विधायक, मंत्री, संतरी लगा रखे थे। लोगों को पब्लिक ने जूता दिखाया, मंत्रियों को दिखाया, सांसदों को दिखाया, विधायकों को दिखाया। परिणाम ये रहा कि माननीय मुकेश साहनी जी VIP party के माध्यम से बीजेपी को उन्होंने हराने का काम किया, उन्होंने अकेले दम पे हराने का काम किया। अगर उसी तरीके से संजय निषाद भी अपने आप को निषादों का हितैषी बताते हैं, निषादों का मसीहा मानते हैं, गॉडफादर ऑफ फिशरमैन अपने आप को कहते हैं, तो उनकी भी नैतिकता बनती है कि जिस तरह से मुकेश सहनी ने अपने अपमान का बदला लिया, उसी तरीके से समाज के अपमान का बदला लिया, समाज के साथ हो रहे धोखेबाजी को पर्दाफाश किया और समाज को अपने हक अधिकार की लड़ाई लड़ने के लिए अपने आप को न्यौछावर कर दिया है। उसी तरीके से डॉक्टर संजय निषाद को भी भाजपा के पिछवाड़े लात मारना चाहिए, लात मार करके उनको अपने समाज के लिए मैदान में उतरना चाहिए और मिल करके मछुआ समाज के लोगों को साथ लेकर के उनको उनके समाज की लड़ाई लड़नी चाहिए। अगर वो ऐसा करते हैं तो उनको समाज इतनी ताकत देगा कि वो अपने दम पर और अपने समाज के दम पर और सहयोगी जो हमारे समाज के अन्य पार्टी के लोग हैं उन वो लोग भी इनको सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं। लेकिन ये है कि अपनी कुर्सी, अपने बेटे की कुर्सी, अपनी बीबी की कुर्सी, अपने रिश्तेदार की कुर्सी में लगे हैं, इससे ज़्यादा इनको कोई कुछ दिख नहीं रहा है। यही कारण है कि निषाद समाज के साथ Uttar Pradesh में छलावा हो रहा है। लेकिन Bihar के अंदर माननीय पूर्व मंत्री मुकेश सहनी जी ने निषादों को उसी तर्ज पर, जिस तरह से मान्यवर कांशीराम साहब ने जब हक अधिकार Uttar Pradesh में नहीं मिल रहा था अछूत पिछड़ों को, तो उन्होंने नारा दिया, बगावत की कर दिया था कि तिलक तराजू और तलवार, उनको मारो जूते चार, ऐसा स्लोगन उस समय पार्टी के लोगों के द्वारा दिया गया। उसी तर्ज पे उन्होंने भी कमर कसा और उन्होंने कहा कि अब हमें किसी के भीख मांगने की जरूरत नहीं है, आरक्षण मांगने से नहीं मिलती। जबकि कांशीराम साहब ने कहा था, गुलामों आरक्षण की भीख क्यों मांगते हो, अपनी सरकारें बनाओ, जिनकी सरकारें होती हैं वह आरक्षण मांगते नहीं, आरक्षण देते हैं। इस बात को माननीय मुकेश सहनी जी ने स्वीकार किया और उन्होंने अपनी सरकार बनाने के लिए प्लानिंग के तहत, नीति रणनीति के तहत Bihar में काम कर रहे हैं। अभी कुछ ही दिनों में लगभग 14 तारीख तक Uttar Pradesh में भी नीति रणनीति रणनीति आगामी 2024 लोकसभा चुनाव के लिए तय करने के लिए आ रहे हैं। और अब ये मछुआ समाज या निषाद समुदाय के लोग अपने बड़े भाई और अपने छोटे भाई को साथ लेकर के आगे बढ़ने के लिए बढ़ रहे हैं, क्योंकि मछुआ समाज के लोगों के ऊपर कोई भी समाज या कोई भी पार्टी या आरोप नहीं लगा सकती कि निषादों ने हमारा साथ नहीं दिया, चाहे वो सपा रही हो, चाहे वो बसपा रही हो, चाहे वो भाजपा रही हो, चाहे कांग्रेस रही हो, चाहे जो पार्टी रही हो, सबका साथ निषाद समाज के लोगों ने दिया, लेकिन निषादों के साथ किसी ने नहीं दिया, जिसकी वजह से आज मजबूर होकर के निषादों को समाज का साथ लेकर के इन गद्दारों और धोखेबाजों को सबक देख, देने के लिए ताकत निर्माण करने की जरूरत हो रही है और बहुत तेजी से बहुत बड़े पैमाने पर एक मिशन के तहत निषाद समाज इकट्ठा हो रहा है। Bihar से चिंगारी लग चुकी है। जिस तरह से बोचहा उपचुनाव में बीजेपी को धूल चटाने का काम VIP party ने किया, आने वाले 2024 में उसी Bihar से बीजेपी को जमींदोज करने का काम उत्तर भारत से शुरू करके पूरे भारत में 2024 में समाप्त करने का काम वीआईपी करेगी, ऐसा दिख रहा है। और बहुत बड़े पैमाने पे अन्य पिछड़ी जाति के लोग, अन-, अनुसूचित जाति के जो अन्य पार्टी के लोग हैं, उनका भी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से माननीय मंत्री मुकेश साहनी यानी VIP party को समर्थन मिल रहा है। संभवतः ऐसा होगा, आज जरूरत भी है। याद है आप लोगों को वह दिन जब Baba Saheb Ambedkar schedule caste federation के माध्यम से S C S T O B C S C S T को अधिकार उन्होंने दिलाया था 1932 में। उसके बाद 1951 में जब चुनाव होता है, पहला चुनाव हो, पहला चुनाव होता है, तो उस चुनाव में बाबा साहब के साथ साथ उनकी पार्टी भी चुनाव हार गई थी। और जब अगला चुनाव उन्नीस सौ छप्पन में होने थे, छप्पन सत्तावन में होने थे, तो चुनाव के लगभग दो महीना पहले ही बाबा साहब के पास कुछ उत्तर भारत के Bihar और Uttar Pradesh के नेता गए। उन्होंने कहा कि क्या बाबा साहब हम लोग कभी सत्ता में नहीं पहुंच सकते? तो बाबा साहब उन लोगों को कहे थे कि जब इस देश का शूद्र और अतिशूद्र एक हो जाएगा तो इस देश पर की सत्ता पर उनको पहुंचने से कोई ताकत नहीं रोक पाएगी। तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए बाबा साहब ने 1956 में परिनिर्वाण के कुछ ही दिन पहले उन्होंने समस्त पिछड़ों की पार्टियों का विलय किया था और एक पार्टी की उन्होंने संकल्पना बनाई थी, रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया। समस्त अछूत और पिछड़ों की पार्टियों का विलय उसमें हुआ था और उसमें विलय होने के बाद जो उस समय की कांग्रेस थी, उस समय की जनसंघ थी, यानी ब्राह्मणवादी ताकतें थी, उन लोगों को दिख गया था कि आने वाले छप्पन के चुनाव में रिपब्लिकन पार्टी इस देश की सत्ताधारी पार्टी होगी और कांग्रेस का पतन हो जाएगा। तो षड्यंत्र के तहत उन्होंने चुनाव के पहले ही और पार्टी को जमीन से उतरने से पहले ही बाबा साहब की हत्या कराई गई।
उसी तरीके से आज माननीय मुकेश साहनी जी की VIP पार्टी के साथ तमाम राजनीतिक दल जो जो छोटे-छोटे हैं वह विलय कर रहे हैं, वह समर्थन कर रहे हैं। वह सिचुएशन 1956 वाली पुनः उत्तर भारत में तैयार हो रही है और जल्द ही आप लोगों को जमीनी स्तर पे वो दिखेगी। और बिना, अभी भी मैं कह रहा हूं, बिना विद्यार्थी, महिला, नौजवान, बेरोजगार को लिए कोई भी राजनीतिक दल समाज की वास्तविक रियल रिप्रेजेंटेशन नहीं कर सकता। इन तीनों वर्गों को छोड़ करके अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे जिसकी पार्टी हो और चाहे जिस समाज की बात करती हो, तो उसका मतलब वो धोखा देने का काम कर रहा है। क्योंकि जो अपने देश के विद्यार्थियों की को भागीदारी नहीं दे सकता, जो अपने देश के विद्यार्थियों को प्रशासन और शासन में लाने के लिए अवसर नहीं दे सकता, वह उस देश के नागरिकों का कभी हितैषी हो ही नहीं सकता। इसलिए हम लोगों को विद्यार्थी, नौजवान और महिलाओं को जागरूक करके, अलर्ट चैतन्य करके, उनको एकजुट करके इस देश के अंदर राजनीतिक परिवर्तन के लिए पहल करने और करवाने की आवश्यकता है। जो भी राजनीतिक पार्टी विद्यार्थी, महिला, नौजवान, बेरोजगार को ध्यान में रखते हुए, उचित भागीदारी देते हुए काम करेगी, उसको हमारा ट्रस्ट, हमारा संगठन, हमारा समाज साथ सहयोग करेगा, ऐसा हम उम्मीद करते हैं। और देखते हैं कि पैमाने पर कौन सी पार्टी इस समाज की उभरती है जो इस विद्यार्थी, महिला और नौजवान बेरोजगारों को केवल अवसर ही ना दे, बल्कि उनके लिए संघर्ष भी करने का काम करे। उस नीति का इंतजार है, उस पार्टी का इंतजार है। सारे विद्यार्थी, समस्त महिलाएं, समस्त बेरोजगार नौजवान अपने घरों के दरवाजों पे खड़े होकर के ऐसी पार्टियों का इंतजार कर रहे हैं। अब जो भी पार्टी आएगी उन पार्टियों को उनका समर्थन मिलेगा। बड़े पैमाने पे तमाम विद्यार्थी संगठन हमारे संपर्क में हैं, जो निरंतर हमारे साथ सहयोग की बात कर रहे हैं और हमेशा दिशा निर्देशन में हैं। तो हम भी आशा उम्मीद करते हैं और परख रहे हैं। अभी देखते हैं 24 के पहले कौन सी पार्टी आती है जो महिला, विद्यार्थी, नौजवान, बेरोजगार को भागीदारी देने के लिए अपने मैनिफेस्टो में सुनिश्चित करती है, उनका मुद्दा रखती है, उसका साथ हम लोग देंगे और उसी पार्टी को समाज का समर्थन दिलाया जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे माननीय अंबिका बिंद जी, बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने राजनीति स्तर पर प्रकाश डाला है और हमें आशा और उम्मीद है कि आप लोगों ने इस वीडियो को बहुत ध्यानपूर्वक देखा होगा। अपनी राय कमेंट में ज़रूर दीजिएगा, हो सकता है आप लोगों के माध्यम से कोई ऐसा अच्छा विचार मिल जाए जिससे समाज की राजनीति और मजबूत की जा सके। तो इन्हीं शब्दों के साथ धन्यवाद। आप लोग देखते रहिए VIP news today. मैं A.K.Siddharth, फिर मिलेंगे। खुश रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।